डियर चिल्ड्रेन, मैं दुलार चंदा स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, शिक्षा हमारे जीवन का अभिन्न अंग है। यह हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसीलिए प्राचीन काल से बच्चों को शिक्षा अर्जन करने के लिए ऋषियों के पास भेजा जाता था, उनके आश्रम में भेजा जाता था, वे वहीं रहकर शिक्षा ग्रहण करते थे। और आज वो चीज़ बदल गया है। अब बच्चे स्कूल में जाया करते हैं और वहाँ पे शिक्षक उनको शिक्षा देते हैं, पढ़ाते हैं। इस तरह से शिक्षा ग्रहण कर हम अपने जीवन को आगे ले जाते हैं और सफल व्यक्ति बनने का प्रयास करते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं इस चैप्टर में क्या दिया हुआ है। ये चैप्टर 13 है और ये Class 5 का इंग्लिश बुक है। चैप्टर का नाम है Education. ये एक पोयम है और Education का मतलब होता है शिक्षा। तो हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। Education helps us in strife. With education we can lead our life. Things can come and go. No one can steal whatever you know. Education never ceases. With education our knowledge increases. इसका मतलब है कि शिक्षा हम लोगों को संघर्ष करने में मदद करती है। शिक्षा के द्वारा हम अपने जीवन का नेतृत्व कर सकते हैं, मतलब अपने जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं। चीज़ें हमारे जीवन में आती हैं, जाती है। जो कुछ भी हम जानते हैं उसे कोई चुरा नहीं सकता। जो कुछ भी आप जानते हैं, हम जानते हैं, उसे कोई चुरा नहीं सकता। मतलब है कि हमारे ज्ञान को कोई चुरा नहीं सकता। शिक्षा कभी नष्ट नहीं होती। जो हम सीखे हैं वो कभी हमारा ख़त्म नहीं होगा। शिक्षा से हमारा ज्ञान बढ़ता है। Life is a journey, education is the station. It is the mixture of knowledge and creation. We lead our life with reason. With it life becomes an enjoyable season. Education teaches us how to mention. With education we can deal with tension. जीवन एक यात्रा है और शिक्षा स्टेशन है। जिस तरह यात्रा के दौरान ट्रेन स्टेशन में रुकती है, उसी तरह हम लोग जीवन के सफ़र में शिक्षा रूपी स्टेशन में रुककर ज्ञान प्राप्त करते हैं। हमारा यह जीवन ज्ञान और सृजन का मिश्रण है। हम अपने जीवन को तर्कसंगत रूप से आगे बढ़ाते हैं, जिससे कि जीवन एक सुखद मौसम के रूप में अनुभव होता है। शिक्षा हमें जीवन की कई चीज़ों का वर्णन करना सिखाती है। शिक्षा से हम अपने जीवन के तनाव से निपट सकते हैं और उसे दूर कर सकते हैं। Education makes the nation strong. It distinguishes between right and wrong. It makes us successful. It light up our life if it's dull. It opens petals of our mind. It's the precious ornament we will ever find.
शिक्षा राष्ट्र को मजबूत बनाती है। यह हमें सही और गलत के बीच अंतर करना सिखाती है। यह हमें सफल बनाती है। यदि हम जीवन के किसी मोड़ पर धीमा पड़ जाते हैं तो यह शिक्षा ही हमारे जीवन को रोशन करता है और हमें आगे बढ़ाता है। यह हमारे मस्तिष्क में नए-नए विचारों को उत्पन्न करता है। यह एक अनमोल आभूषण है जिसे हम प्राप्त कर पाएंगे, प्राप्त करेंगे। यहाँ पे यह चैप्टर समाप्त हो जाता है। तो आइए हम लोग देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है। ये इस चैप्टर का क्वेश्चंस है। आंसर this questions. 1 number में यहाँ इसका, इस चैप्टर का जो मेन क्वेश्चन है ये है, और क्वेश्चन नंबर 2 में फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ है। तो यहाँ पे जो पोएम दिया हुआ है उसको कंप्लीट एक स्टोरी के रूप में दिया हुआ है, तो यहाँ पे उसको भरना है। यहाँ पे क्या-क्या वर्ड जो आएगा वो पोएम में आया हुआ है, वही सब वर्ड भरना है। और क्वेश्चन नंबर 3 में ट्रू फॉल्स दिया हुआ है। इसके आगे देखते हैं क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर 4 में 2 रिमिंग वर्ड्स, रिमिंग वर्ड्स जैसे लाइफ, वाइफ, नाइफ इस तरह से होता है, तो इस तरह से रिमिंग वर्ड्स दो तो लिखना है। क्वेश्चन नंबर 5 में words, make words adding T I O N, ये जो इतना सारा वर्ड्स दिया हुआ है इसमें टी आई ओ एन करके इसको एक सूटेबल वर्ड बनाना है। और क्वेश्चन नंबर 6 में मैच द फॉलोइंग, इसको मीनिंगफुल, इसका जो सूटेबल मीनिंग होगा उसके साथ इसको मैच करना है। आप इसमें जो दिया हुआ है, यहाँ पे जो मैचिंग किया हुआ है उसमें से कुछ गलत है, इसीलिए आप इस पे ध्यान नहीं देंगे, मैं आपको आंसर बना के दे रहा हूँ। और 7 नंबर में write the group name for the following, ये जो यहाँ पे ग्रुप दिया हुआ है इसके लिए एक वर्ड देना है या एक दो वर्ड से ज़्यादा नहीं देना है, उतना ही देना है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। यह है Ch 13 का question answer. Answer this questions. When does education help us? Education helps us in strife. Can anyone steal your knowledge? No one can steal our knowledge. What can we increase with education? We can increase our knowledge with education. What does education teach us? Education teaches us how to mention our life or anything. How can we deal with tension? We can deal with tension with education. What can we distinguish with education? We can distinguish right and wrong with education. Question number 2 में फिल इन द ब्लैंक्स एक स्टोरी दिया हुआ था और उसमें भरने के लिए दिया हुआ था, तो ये वर्ड्स उसमें सीरियल नंबर से भरे जाएंगे। आप यहाँ पे देख के उसको भर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 3 में टिक लगाने के लिए दिया गया है सही और गलत का, तो यहाँ पे ट्रू फॉल्स मैंने लिख दिया है। ट्रू का मतलब है सही और फॉल्स का मतलब है गलत, तो इसको देखकर आप अपने बुक में लगा सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 4 में राइट टू रिमिंग वर्ड्स, तो वहाँ जो रिमिंग वर्ड्स दिया हुआ है उसको मैंने यहाँ नहीं लिखा है, दो और दूसरा रिमिंग वर्ड लिखने के लिए कहा गया है तो उसको मैंने लिख दिया यहाँ पे, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर 5 में make words adding T I O N, तो इसको मैंने डायरेक्ट इसका आंसर दिया है। टी आई ओ एन सब में सभी जो वर्ड्स दिया हुआ है उसमें सारा मैंने लगा दिया है।
इसको आप देखकर लिख सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में meaningful sentence the given table, वहाँ पे मैच करने के लिए दिया गया है, तो यहाँ पे मैंने डायरेक्ट उसका आंसर दिया हुआ है, आप इसको देखकर मैच कर सकते हैं। और क्वेश्चन नंबर सेवन में जो कई सारे वर्ड्स दिया हुआ है उसका एक ग्रुप का नाम बतलाने के लिए कहा गया है, तो उसका भी मैंने डायरेक्ट यहाँ पे आंसर दिया हुआ है, आप इसको देखकर अपने बुक में भर सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी मदद मिलता है तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का वीडियो पाने के लिए हमें सपोर्ट कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और नेक्स्ट चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे, तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।